ओल्राइट गाईज कैसे हैं आप सभी लोग अच्छा एक बात आप सभी लोग जानते हैं कि यूट्यूब के अलावा मेरा एक अपना ओफिस भी है जहाँ पर हम सभी लोग काम करते हैं और ओफिस के अंदर एक चीज हम सभी लोगों ने सीखी है कि टाइम और पैसा बहुत ज एक रेगुलर इस्तमाल करने के बाद ये रिव्यू बनाने का मैंने फैसला लिया क्योंकि जैसे कि मैंने शुरुआत में बताया कि टाइम और पैसा बिजनस में बहुत इंपॉर्टन है हमरी लाइफ में बहुत इंपॉर्टन है वैसे ही जब मुझे लगा कि यह हमारा एक तो यहाँ पर हमारी एक responsibility बन गई कि इस printer के बारे में मैं detail में आप लोगे साथ share करूँ ये है HP brand का HP laser jet tank MFP 2606 SDW और ये एक all-in-one solution है जहाँ पर आप print, scan and copy तीनों चीज़े कर सकते हैं लेकिन इसमें कुछ खास ऐसे 5 point हैं जो इसको market में मिलने वाले और AIOs से बिलकुल अलग कर देते हैं और उसी के बारे में detail में इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं वैसे तो इसे पिछले एक महीने से मैं इस्तमाल कर रहा हूं लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि जब unboxing होगी तो आपको इस printer के अंदर क्या-क्या देखने को मिलेगा सबसे पहले box hole ते ही एक user manual मिलने वाला है उसके साथ यह high speed USB cable एक आपको power cable मिलेगी और साथ में मिलेगा यह printer अब यहाँ पर सबसे पहले point के बारे में जो मैं discuss करना चाहूंगा वो मेरी personal problem भी थी वो थी connectivity की लास्ट हमारे जो printer था उसको किसी को भी जब print out देना होता तो especially उसके पास जाके बैटना पड़ता था तार जो हो connect करनी पड़ती थी और उसके बाद print out निकल के आता था लेकिन यहाँ पर आप किसी भी wireless device को इस printer के थुरू connect कर सकते हैं चाहे वो laptop हो, desktop हो, smartphone हो और इसमें आ smart app advance install करके उसको भी use कर सकते हैं, connectivity के अंदर ही एक बात में आप लोग के साथ share करना चाहता हूं, जब आप office में किसी printer को install करते हैं तो वहाँ पर safety and security भी एक बड़ा concern निकल के आता है, तो यहाँ पर आपको best in class HP wolf essential security देखने को मिलती है, जिससे आपको secure booting facility और improved auto scan, mobile fax जैस and यह claim करता है कि इसमें 75% less plastic का इस्तमाल किया गया है और यह printer e-peat silver certified है, एक line में अगर कहूं तो काफी long lasting printer है, अगर आप काफी लंबे time तक के लिए किसी printer को लेने का plan कर रहे थे, तो definitely आपकी choice यह printer हो सकता है, अगर features की बात करूं तो इसमेर आपको wifi तो मिली रहा है, साथ ही आपको duplex printer का option भी देखने को मिल जाएगा, कहने का मतलब printer काफी smart है, अगर आपने दो page का print आउट दिया है, तो पहले एक page पर front पर print हो जाएगा, उसके साथ ही automatic document feeder बोले तो ADF feature आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, इसके थरू बिना किसी जंजट के आप multiple pages को copy य आपको इस series हिंदा देखने को मिल जाएंगे, और जो duplexer और ADF feature है, वो 2606 series printer model में ही available है, और finally सबसे important चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं कि performance हमारे को इस printer में कैसी देखने को मिलेगी, साथ ही costing, मतलब कितने का पढ़ता है भाईया, तो performance के अगर में बात करूँ, तो यहां पर आप एक, तो performance के अगर में बात करूँ, तो यहां पर आपको एक minute में 22 page जो है वो यह printer निकाल के दे सकता है, मतलब 22 ppm आपको देखने को मिल जाते हैं, और अगर cost की हम बात करें, तो सिर्फ 29 पैसे की cost आती है per page पर, और अगर इस printer के drum life की बात करूँ, तो एक ब और अब मैं आपको दिखाता हूँ, एक magic, इस laser printer के अंदर आपको refill करने के लिए, किसी भी technician की जरूरत नहीं है, और refill जो है वो 15 second के आसपास में हो जाता है, और इस चीज़ का मैं आपको थोड़ा सा demonstration करके दिखा देता हूँ, कैसे 15 second से भी कम time में आप इसके toner को refill कर सकते ह हैं, इसके लावा एक बात मैं आप लोग साथ share करना चाता हूँ, normal print out तो obviously बात है, easily इससे निकली जाएगा, लेकिन जो लोग DTP का काम करते हैं, या फिर जो लोग printing press के उपर काम करते हैं, उनको कई बारी butter paper निकालना पड़ता है, कुछ stickers वगरा भी print करने पड़ते हैं, त अगर paper printer के अंदर somehow stuck होल जाता है, तो easily back panel के थुरू निकल भी जाता है, और रही बात इस printer को इस्तवाल करने की तो वो इतना असान है कि उसको बच्चे भी बहुत ही easily चला सकते हैं, फिर भी मैं आपको बताता हूँ, back panel में आपको 3 port देखने हो मिल जाएंग, एक power का है, सा उपर आपको USB port देखने हो मिलता है, front के अंदर आपको display panel देखने हो मिलेगा, साथ ही उसके ठीक उपर power button है, right hand side पे wifi का आपको button देखने हो मिलेगा, बाकी copy, up and down, numbers वगरा कम करना, cancel का button, ये सभी buttons आपको यहाँ पर देखने हो मिल जाते हैं, उसके ठीक नीचे आपको paper tray द इस से पहले भी बहुत सारे printers जो मैं इस्तमाल कर चुका हूं, और इस printer को भी लगबग एक महीने से मैं इस्तमाल कर रहा हूं, normally अपने चैनल पर मैंने कभी printer unboxing का या review का वीडियो नहीं डाला, ये printer के अंदर genuinely मुझे ऐसा लगा कि ये आपको एक बहुत अच्छी value for money दे रह इनका service network भी काफी अच्छा है पूरे इंडिया के अंदर, overall काफी अच्छी value for money ये all-in-one आपको बना के देता है, तो ऐसे में मुझे अपना ये purchase, one of the best purchase लगा अपने office के अंदर, इसलिए वीडियो में आपके लिए बना रहा हूं, फिर भी अगर आपका कोई सवाल हो, तो आप मुझे से नीचे comment box में पूछ सकते हैं, इस product के बारे में आप और कुछ भी जानना चाहते हैं, तो इसका link में नीचे description में दिया है, जाके आप अच्छी से check out कर सकते हैं, और इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe कर सकते हैं, मैं लगातार आपके लिए वीडियो लेके आता रहता हूं, मिलता हूं आप सभी से बहुत जल्दी नेक्स वीडियो के अंदर